सूरस से प्रसिद्द देवीस्थल पावगड के लिए दर्शन को निकले लोगों से भरे मिनी ट्रक में तब चीक पुकार मच गई जब ये मिनी ट्रक रात के अंधेरे में एक ट्रक से जाटक राया जिसके बाद हाथसे में घायलोगों की पुकार सुन देखते ही देखते वहाँ आसपास के लोगों की भीड इखटी हो गई दरसल गुजरात के वड़ोदरा में रात करीब 3 बजे मिनी ट्रक और एक ट्रक के बीच भीशन सड़क हाथसा हो गया और इस भीडंत में 11 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जिन में 5 महिलाओं के साथ एक बच्चा भी शामिल था हाथसे के बाद घायलों की चीक पुकार सुन कर आसपडोस के लोग मदद को पहुँचे और पुलिस को सूच न दी जिसके बाद बचाव के लिए पहुचे सुरक्षा कर्मी और पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए वड़ोद्रा के सयाजी अस्पताल में भरती कराया आपको बता दें कि इस हाथसे में 17 लोग गंभी रूप से घायल हुए हैं वहीं इस खबर के सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद देश की बड़ी राजनीतिक हस्तियों ने ट्वीट कर शोग जाहिर किया है पीम नरेंद मोधी ने ट्वीट कर दुख व्यक्त किया है और लोग सभा के स्पीकर ओम बिर्ला ने भी वड़ोद्रा की दुरगटना पर शोग जताते हुए कहा कि गुजरात के वड़ोद्रा में सडक हाथसे में कई लोगों की मृत्यू का समाचार पीड़ा दायक है इश्वर दिवंगत आत्माओं को अपनी श्री चर्णों में स्थान दे शोग संतप्त परिजनों के प्रती समवेदना व्यक्त करता हूँ घायलों के शीग्र स्वस्त होने की कामना है वहीं गुजरात के मुख्यमंत्री विजरूपाणी ने इस हाथसे पर दुख जताते हुए ट्वीट में लिखा है कि वड़ोद्रा के पास हुए सडक हाथसे के कारण जान माल के नुकसान से दुखी हूँ अधिकारियों को जरूरी कारवाई करने के निर्देश दिये हैं जो लोग घायल हुए हैं वे जल से जल ठीक हों मैं दिवंगत आत्माओं के लिए प्रातना करता हूँ भैराल घायलों को बचाने के लिए डॉक्टर्स अपनी पूरी कोशिशों में लगे हुए हैं देश और दुनिया से जोड़ी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल तरकश को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद